गाइस, पृथ्वी के बारे में कई तरह की धारणाएं हैं जो कि काफ़ी गलत हैं, फिर भी प्रचलित हैं। जैसे पृथ्वी का आकार, बावजूद इसके कि पृथ्वी पर ग्रेविटी लगभग सभी जगह एक सा है, पृथ्वी का आकार नियमित नहीं है। इसकी प्रॉपर्टी का घनत्व तक बदलता रहता है, जिस पर कई तरह के फोर्स लगते हैं। लेकिन Indian Ocean की गहराई में ये ग्रेविटेशनल फोर्स बहुत कमज़ोर पड़ जाता है। इसी इलाके को विशाल gravity hole कहते हैं, जो कि 30 लाख स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है। नए अध्ययन में दावा किया गया कि उन्होंने लंबे समय से रहस्य बने हुए इस gravity hole का कारण खोज लिया है। ये पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण विसंगति में से एक मानी जाती है। जहाज़ों के सर्वे और सैटेलाइट के मापन आदि से लंबे समय पहले ये खुलासा हो गया था कि भारत के उपमहाद्वीप की नौका से ठीक नीचे समुद्री जल स्तर गुरुत्वाकर्षण जद्दोजहद की वजह से कम रहता है। इसे हिंद महासागर के जियो इडलो कहा जाता है और इसके आसपास का गुरुत्वाकर्षण की मान ज़्यादा रहती है। लेकिन इस तुलनात्मक कमजोरी की वजह क्या है, ये अभी भी स्पष्ट नहीं था। अब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के दो भारतीय शोधकर्ताओं को लगता है कि उन्होंने वे इस रहस्य को बेहतर समझ सके हैं और इसकी गुत्थी को सुलझाने में सफल हो गए हैं। जियोफिजिकल लेटर्स में प्रकाशित अध्ययन में इस बारे में जानकारी दी गई है। भारतीय वैज्ञानिकों ने अपने शोध पत्र में इस परिघटना की अपनी व्याख्या दी है। इसमें उन्होंने बताया है कि पिछले सभी अध्ययन जिन्होंने इस पर काम किया है, इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि आखिर ग्रेविटी की ये विसंगति का उद्देश्य कैसे हुआ। उन्होंने इसके पीछे का कार्य कर रही प्रणाली की व्याख्या देने का प्रयास किया। गाइस, शोधकर्ताओं को लगता है कि इस गुत्थी का जवाब पृथ्वी की प्रॉपर्टी के 1000 किलोमीटर नीचे छुपा हुआ है, जहां पुराने महासागर के ठंडे घने अवशेष में अफ्रीका के नीचे 3 करोड़ साल पहले दब गए थे और गर्म पिघली हुई चट्टानों को ऊपर लाने की वजह बन गए। लेकिन इस दावे के साथ समस्या ये है कि ये केवल कंप्यूटर मॉडल पर आधारित है और केवल इसी आधार पर इस विसंगति के विवाद को सुलझाने में शायद पर्याप्त ना हो। लेकिन शोधकर्ताओं का ये दावा खारिज भी नहीं किया जा सकता। 2018 में भारतीय national centre for polar and ocean research ने इस विसंगति क्षेत्र में कुछ सीज्मोमीटर को समुद्री तल तक उतारा था, जिससे उसका मापन किया जा सके। तटों से दूर होने के कारण यहाँ बहुत कम ही आंकड़े हासिल हो सके हैं। 2018 के सर्वे ने Indian Ocean के नीचे पिघली हुई चट्टानों के कुछ गर्म गुब्बारे की मौजूदगी की ओर इशारा किया था, जिसका इसमें योगदान हो सकता है। गाइस, इसके लिए पॉल और घोष ने इतिहास में झांकने का प्रयास किया और उन्होंने मॉडलिंग के जरिए जियोइड के निर्माण की जानकारी जुटाई कि कैसे टेक्टोनिक प्लेट पृथ्वी के गर्म मेंटल पर पिछले 14 करोड़ सालों से सक्रिय रही। उस समय भारतीय टेक्टोनिक प्लेट विशाल महाद्वीप गोंडवाना से टूट ही रही थी।
जैसे जैसे ये प्लेट उत्तर की ओर बढ़ी, तेथी सागर मेंटल में घुसता चला गया और हिंद महासागर का निर्माण हुआ। शोधकर्ताओं ने प्लेट और मेंटल गतिविधियों के सिमुलेशन के जरिए नतीजे में मिले इलाके के आकार की तुलना मौजूद इलाके के आकार से की। जिन प्रतिमानों ने वर्तमान अवस्था में नतीजे दिए, उन सभी में एक चीज सामान्य थी कि नीचे से गर्म और कम घनत्व के गुब्बारे नीचे से आ रहे थे। शोधकर्ताओं ने बताया कि उनके नतीजे सुझाते हैं कि gravity hole बनने के लिए जरूरी होगा कि गुब्बारे मध्य मेंटल से ऊपर तक आ जाएं। गाइस, आपको gravity hole के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही अमेजिंग Facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।